हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और ये है Poco x3 Pro के अंदर लेटेस्ट Syberia Project 5.4 I guess. और ये एक अनऑफिशियल लेटेस्ट अपडेट है जिसके अंदर जो है ऑफिशियल वाले सभी फीचर्स आपको मिल जाते हैं। और ये जो ROM है ना, ये Redmi K20 Pro के लिए one of the best gaming ROM है। तो इसकी ऑप्टिमाइजेशन मेरे को Poco x3 Pro के ऊपर चेकआउट करनी थी, तो इसको मैंने इंस्टॉल किया एंड ओवरऑल जो रिव्यू है ना वो मैं आपको यहाँ पर जो है शेयर करूँगा। बट उससे पहले प्लीज़ अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कर सकते हो एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर से कर सकते हो। मैंने कलर OS 12.1 का जो है रिव्यू कर रखा है Poco x3 Pro के लिए, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हो। और उसके साथ इलाइट ROM के लेटेस्ट फीचर्स के साथ में आपको ROM मिलती है, उसका रिव्यू भी चैनल पे जो है अपलोड हो चुका है, तो आप उन दोनों वीडियोस को डेफिनेटली चेकआउट कर लें। सबसे पहले ये है 5.4 वर्जन और अबाउट फोन पेज कुछ आपको ऐसा मिलता है। अब एंड्रॉइड वर्जन के अंदर आएंगे, साइबेरिया का लोगो है, एंड्रॉइड वर्जन 12L आपको मिलेगा, साइबेरिया वर्जन 5.4 है। और ये जो UI है ना वो थोड़ा सा रिवैम्प्ड हो चुका है, एंड्रॉइड सिक्योरिटी अपडेट जून 5, 2022 से अपडेटेड है। एंड जो कर्नल है वो वे राइस XCR5 आपको मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। कुछ डिफरेंट सा कर्नल है, मैंने पहली बार ये देखा है। एंड डिवाइस के सर्टिफिकेशन की बात करेंगे तो आपका जो डिवाइस है वो सर्टिफाइड है, वाइडवाइन L1 है। एंड I think इस ROM के अंदर आपको जो है गूगल फोटोज़ का स्पूफिंग देखने को मिल जाता है, बट मैंने अभी इसको इंस्टॉल नहीं किया, सो उसको चेक करेंगे। कस्टमाइजेशन के अंदर आपको I think option मिल जाएगा। एंड जो चार्जिंग स्पीड है 33 वॉट से वो कुछ आपको ऐसी मिलेगी। एंड CPU throttling की बात करें तो 89% तक CPU throttle होता है, 2,06,000 के आसपास मैक्सिमम GIPS और एवरेज है 1,89,000 के आसपास। और जो बैटरी कंजप्शन है मिक्स्ड यूसेज के ऊपर वो मेरे को ऑलमोस्ट मिला है 15 से लेकर 16% पर आवर के आसपास। आइडल ड्रेन देखोगे 0.66% पर आवर के आसपास है, डीप स्लीप वर्किंग है। एंड जो एक्टिव ड्रेन है ना उसके यहाँ पर मैं बोलना चाहता हूँ थोड़ा सा ज़्यादा आपको मिल जाएगा। सो थोड़ा सा बैटरी के रिगार्डिंग इस ROM के अंदर इशूज़ मेरे को लगे हैं। सो आने वाले कुछ साइकिल्स के अंदर में भी ये जो है फिक्स हो सकता है। बट हाँ, काफ़ी सारे ROMs मैं कुछ ऐसे टेस्ट करता हूँ, बट उनके ऊपर जो बैटरी कंजप्शन है वो थोड़ा सा बेटर आपको मिलेगा। तो यहाँ पर ROMs को मैं जब रिव्यू करता हूँ ना, सब कुछ आपको उसके अंदर ये जो है पता चल जाता है। और ये Geekbench 5 के स्कोर्स हैं जो कि थोड़े से ज़्यादा लोअर आपको मिल जाएंगे। अगर आप यहाँ पर स्टॉक कैमरा चेकआउट करना चाहते हो तो इसके अंदर आपको जो है कैमरा मिल जाता है GCam Go pre installed है और इसको आप अपडेट कर सकते हो प्ले स्टोर से। आप GCam 8.1 try कर सकते हो और Anx camera जिसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है उसको इंस्टॉल कर सकते हो। First of all ultra wide यहाँ पर वर्क कर रहा है एंड यहाँ पर 4K 30 FPS का ऑप्शन है, पोर्ट्रेट मोड वर्किंग है। और इवन अगर आप स्लो मोशन वीडियोस रिकॉर्ड करना चाहते हो तो मैक्सिमम 960 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो एट 1080p, तो वो रेजोल्यूशन आपका वर्किंग है। ANX काफ़ी स्टेबल यहाँ पर वर्क कर रहा है। अब UI का एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर जो है आपको ये वाला जो है लॉन्चर, यहाँ पर क्विक स्टेप का लॉन्चर मिलता है। आइकन पैक्स आपको ये वाले देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ऑलमोस्ट काफ़ी सारे फीचर्स आपको नए देखने को मिलेंगे। सो ये कुछ नए अपडेटेड फीचर्स आपको इस लॉन्चर के अंदर मिल जाते हैं। क्विक सेटिंग पैनल के अंदर कोई भी लैग आपको नहीं मिलता, काफ़ी सुपर स्मूथ है। और यहाँ पर टाइमिंग वगैरह कुछ इस तरीके से आपको मिल जाती है। सो यहाँ पर क्विक सेटिंग पैनल के अंदर लैग आपको नहीं आएगा। और ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन है ना, वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको देखने को मिल जाएंगे। 120 हर्ट्ज़ के ऊपर कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली, देख सकते हो कुछ ऐसा एक्सपीरियंस आपको इस रोम का मिलने वाला है। सो जो रोम का ऑप्टिमाइजेशन वगैरह ना वो काफ़ी अच्छी है और इवन हैप्टिक्स इनेबल्ड है। यहाँ पर क्लियर ऑल बटन आपको मिलता है। लेफ्ट साइड में जो गूगल कार्ड्स है यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, जो स्क्रोलिंग है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको देखने को मिलती है। अब साइबेरिया अगर आपने इस Poco X3 Pro के ऊपर नहीं यूज़ किया तो वहाँ पर जो ओल्ड UI है ना इसका साइबेरिया सेटिंग का, वो थोड़ा सा डिफरेंट था, बट अभी 5.4 के अंदर ये रिवैम्प्ड हो चुका है। जो चेंजेस हैं वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। एक डिफरेंट मिनिमल सा UI आपको मिलता है। First of all about phone हमने चेक कर लिया। अब सिस्टम के ऊपर आते हैं। यहाँ पर जेस्चर्स है, क्विक टैप आपको मिलेगा। सिस्टम नेविगेशन में 2 बटन 3 बटन है और पिल की लेंथ आप इंक्रीज नहीं कर सकते, वो ऑप्शन यहाँ से रिमूव्ड है। और हैप्टिक फीडबैक वगैरह, फुल स्क्रीन जेस्चर्स सब कुछ आपको मिलता है। अपडेटर यहाँ पर नहीं मिलेगा। एंड रही बात कुछ और चेंजेस की, यूटिलिटीज़ का ऑप्शन आपको मिलता है जो कि एक्सेसिबिलिटी है बेसिकली। और बैटरी का सेक्शन आपको मिलता है, तो यहाँ पर 24 आवर्स वाला यहाँ पर जो है आप ग्राफ सेट कर सकते हो, वो आपको ऑप्शन मिलता है। सिक्योरिटी के अंदर फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट और ऐप लॉक तीनों प्रेजेंट है। और ऐप्स के अंदर आएंगे सो यहाँ पर आपको जो है टच कंट्रोल देखने को मिल जाएगा। आप जो है डिफरेंट डिफरेंट ऐप के लिए टच की रिस्पॉन्सिविटी और सेंसिटिविटी और असिस्टेंट एरिया वगैरह जो है मैनेज कर सकते हो, वो ऑप्शन आपके लिए प्रेजेंट है, जो कि I think मैंने किसी भी रोम के अंदर नहीं चेकआउट किया। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आएंगे तो यहाँ पर रिंगटोन वाइब्रेशन पैटर्न मिल जाएगा। डायरेक्ट साउंड इनहेंसर है जिसमें जो है सिनेरियोज वगैरह का ऑप्शन आपको मिलता है। Clear speaker, haptic feedback level वगैरह मिलता है। Now wallpaper and style का लुक ऑलमोस्ट सिमिलर वही मिलता है, बट थीम्ड आइकॉन है। ऐप ग्रिड्स मैक्सिमम 6x10 तक आपको मिलेंगे। अब डिस्प्ले के अंदर आएंगे सो यहाँ पर लाइव डिस्प्ले के अंदर कलर कैलिब्रेशन है, एम्बिएंट डिस्प्ले के अंदर ये वाले जेस्चर्स आपको मिल जाएंगे और कलर्स के अंदर सभी ऑप्शंस हैं। एडिशनल डिस्प्ले फीचर्स आपको मिलते हैं जो कि Poco X3 specific है। और मिनिमम रिफ्रेश रेट वगैरह आपको 60 से लेके 120 के ऊपर ऑप्शन मिलेगा। बीच में 60 और यहाँ पर 75 हर्ट्ज और 90 का भी ऑप्शन है। प्रिवेंट एक्सीडेंटल वेकअप है, फुल स्क्रीन ऐप्स है, डिस्प्ले कलर कैलिब्रेशन भी आपको मिलता है जो कि आप सेटअप कर सकते हो। साइबेरिया सेटिंग के अंदर सिस्टम है, जनरल ट्विक्स के अंदर USB configuration और यहाँ पर जो है रेंडरिंग जिटर वगैरह का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। बटन्स के अंदर एडवांस रीस्टार्ट है, then notification के अंदर आपको वही ऑप्शंस मिलेंगे। Then dialer के अंदर इन कॉल वाइब्रेशन ऑप्शंस हैं और पैनल के अंदर स्टेटस बार है, ट्रैफिक इंडिकेटर, क्लॉक ऑप्शंस हैं। बैटरी स्टाइल्स आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं।
और बैटरी परसेंटेज इनेबल कर सकते हो। नंबर ऑफ वॉल्टी आइकॉन्स भी काफ़ी ज़्यादा आपको मिलते हैं। और नोटिफिकेशन के अंदर आपको जो है बैटरी स्टाइल्स वगैरह देखने को मिलेंगे। क्लियर ऑल बटन की कस्टमाइजेशन है, नेविगेशन बार है। जेस्चर्स के अंदर आएंगे तो swipe to screenshot, double tap to sleep वगैरह का ऑप्शन है। गेम स्पेस के अंदर आपको ये वाले फीचर्स मिलते हैं। यूआई सेटिंग के अंदर हेडलाइन, बॉडी फॉन्ट्स ये वाले आपको मिलते हैं। Then icon pack यहाँ पर आपको मिलते हैं और सिग्नल आइकॉन, वाईफाई आइकॉन्स आपको मिलेंगे। और नीचे मॉनिटर का ऑप्शन है। लॉक स्क्रीन के अंदर आपको यहाँ पर जो है ripple effect, double line clock, lock screen charging info का भी ऑप्शन मिलता है। ये जो रोम है ये स्पेशली जो है टारगेटेड नहीं मिलती है आपको गेमिंग के लिए। यहाँ पर अगर आप 90 FPS पे खेलना चाहते हो, बेसिकली रोम के अंदर 90 FPS का ऑप्शन आपको मिलता है बाय डिफॉल्ट। सो 90 FPS के ऊपर ना जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो उतना अच्छा आपको नहीं मिलेगा। इवन अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करो या फिर ना करो, कोई ज़्यादा बड़ा आपको डिफरेंस दोनों के अंदर नहीं मिलता। परफॉर्मेंस काफ़ी डाउनग्रेडेड सी आपको मिलेगी, बीच बीच में काफ़ी ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप्स आपको फेस करने पड़ेंगे। तो ये रोम गेमिंग के लिए बिल्कुल भी आपको नहीं मिलती। और गेमिंग के लिए काफ़ी सारे रोम्स मैंने यहाँ पर जो है वीडियोस अपलोड कर रखे हैं, उनको आप चेकआउट कर सकते हो। अगर आप रेगुलर व्यूअर हो तो आपको डेफिनेटली पता होगा कि कौन सी रोम के ऊपर बेस्ट आप गेमिंग कर सकते हो राइट now Poco X3 Pro के लिए, तो आप वीडियोस चेक कर सकते हो। और उसके साथ में यहाँ पर बैटरी भी उतनी अच्छी आपको नहीं मिलती। सो दोनों चीज़ें हैं ना वो उतनी ज़्यादा अमेजिंग आपको नहीं मिलती। होपफुली आने वाले अपडेट वगैरह के अंदर ये जो चीज़ें हैं वो ऑप्टिमाइज़ हो जाए। आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट्स में बता सकते हो। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।